कि निए अब बॉनिंग इस्टुदेंट्स वेलकम टो चैनल यह तकाड़ मी आज हम बात करने वाले अपने पावर सिस्टम के लेक्शे नंबर फायद के बारे में तो हमारा लेक्शन नम्बर चार हमारे चार लेक्चर, लेक्चर नम्बर 1234 चार हमारे लेक्चर अप्लोड हो चुके हैं हमारे YOUTUBE चैनल पर तो हमने अभी तक बात करी हैं, लेक्चर नम्बर 4 जो हमने लाफ्ट टाइम अफ्लोड किया था उस पर हमने एक power system की बात करते हैं power system में जब हम generator करेंगे उसके बाद जब हम transmit करेंगे अपनी electricity को जो भी हमने generate की है तो हमेशा जो आपका transmission होता है जो भी आपका transmission होगा वो एक high voltage पर होता है यह बात आपने बहुत बाद सुनी होगी तो कुछ इस तरीके साज हम पढ़ने वाले हैं कि question की form पे स्कॉम देखेंगे कि इन power system in power system वाई डूवी प्रेफर वाई डूवी प्रेफर आहाई वोल्टेज वाई डूवी प्रेफर आहाई वोल्टेज transmission वाई डूवी प्रेफर आहाई वोल्टेज ट्रांस्मिशन गया ब्लब्र्स परेफर इसका डूवी प्रेफर आहाई डूवी प्रेफर देखेंगे देखें आप लोगों को यह पता होगा इंडिया येशली फैपंड है इफ्ड़िए में क्या ऊता है जो प्रक्यौट अपका नूट्र इवा सब्सक्राइब ऐसके बाद किया होता है आपका मगर्ड आपकी जो से सिस्टि इए हुती के भी तक वह क्या करते हो मालनी जी कोई generator है वह जर्फ को चुन तरीकर से हम बनाते हैं कि हमने यहां क्या लगा यह एक एक transformer होगा यह को एक transformer होगा transformer 1 कि यह transformer क्या होगा यह transformer होगा का 번째 and아p transformer एस यह होता है आपका step up transformer ह 요 Reagan 10 के वी को generate किया है जब आप इसको transmit करोगे तो आप कितने मैं करोगे माанд लीजे की हमने कुछ बात करी कि यह जो TF ag Web 61 11 kv by 132 kv just for example यहाँ पर कुछ भी रेशियो 765 kv भी हो सकता है ठीक है अब इधर जाओ इधर जलिएगा आपको भी एक transformer होता है हमारा पास कुछ इस तरीके से transformer number 2 यह क्या होगा आपके यह कुछ होगा आपके पास 132 kv 2 कुछ 11 kv इस कुछ इस तरीके से फिर आपके आप various loads connected होंगे यहाँ पर various loads connected होंगे इस तरीके से बेसिकली हमने आप क्या किया है आपको यह कुछ डाइग्राम दिखाया पावर सिस्टम का कि यह आपको कुछ जनरेटिंग यूनिटेज जो से 11 kv में आपकी कुछ voltage को जनरेट किया है उसके बाद क्या है आपका transformer connected होता है जो उस 11 kv की voltage को transmit करने के लिए step up करता है ठीक है step up करेगा एक high voltage पर फिर हम एक transformer लगाएंगे जो क्या करेगा उस step up voltage को step down करेगा क्योंकि हमको transformer जो है हम जब हम transmission कर रहे हैं यह वाला region है transmission का आप एक high voltage पर transmission करते हो उसके बाद आपको क्या करना है एक उसके बाद आपको distribute करना यह अपनी supplies को तो आपको क्या करना पड़ेगा down करना पड़ेगा अपनी voltage level को तो हम transformer to कुछ इस तरीके से लगाते हैं हमारा फिर various load connected होते हैं जो भी हमारा domestic load होगा industrial load होगा जो भी requirement होगी इस तरीके से हम कुछ महाँ पर लेके जाते हैं तो important topic हैं देखिए एक single land diagram कुछ होता है वो हम बादने पड़ेंगे मगर अभी तक के लिए important है समझना कि कुछ इस तरीके से होता है हम step up transformer लगाते हैं generation के just बात ताकि हम voltage को step up कर सके तो हम यह पढ़ रहे हैं कि हम ग्यारा केवी में transmit क्यों नहीं कर पा रहे हैं यह कोई ग्यारा केवी आपकी कम voltage है हम हाई voltage में ही क्यों transmit कर रहे हैं अपनी voltage को तो हम यह पढ़ रहे हैं basically जैसे कि मैंने यह पर लिखा है कि इन power system why do we prefer a high voltage transmission तो कुछ इस तरीके से हम इसको देखेंगे मालनीजे पहली condition पहली condition क्या है हमारे पास आपको पता है कि power equals to v i cos 5 जो आपकी power होती है वो कितनी होती है v i cos 5 आप देखिएगा आप जो आपका cos phi होगा, वो कुछ ना होगा आपका V by P by V i, ठीक है, आपको इस तरीके से बोल सकते हो, cos phi क्या होता है आपका, power factor यह होता है आपका power factor, ठीक है यह आपको कुछ power factor है यह power factor हो गया या फिर आप किस तरीके से बोल सकते हो, कि जो आपका i होगा current I equals to P by V cos phi आप कुछ इस तरीके से बोल सकते हो कि जो भी आपका power होगा जो भी आपका current होगा वो P by V cos phi के बराबर होगा ठीक है? अब देखिए कुछ ये current है हमारे पास P by V cos phi अब देखिए line losses आपको पता है जो भी loss होगा मेरा line पे एक हमारे पास transmission line होगी उस transmission line का कुछ inductance होता है उस transmission line का कुछ resistance होता है उसका कुछ capacitance होगा उसका कुछ conductance होगा वो हम सब देखेंगे आगे फर्दर classes में मगर हम ये कहने हैं कि भाई जो power loss होगा हमारा line में वो कुछ होगा आपका I square R की form पे power loss जो होगा वो I square R की form पे होगा तो जो power loss होगा I हमारे पास यहां से अगर हम लिखेंगे I come क्या लिखेंगे I come ये लिख सकते हैं P by V cos 5 का square into R आप इसको P L को लिख सकते हो ना यासी यह आपका power loss है P L यह आपका क्या है यह आपकी power है तो आप उसको कुछ इस तरीके से लिख सकते हो आपको कुछ इसको कुछ इस तरीके से लिख सकते हो P L equals to P square upon P square upon V square cos square 5 into of R into of R देखें अगर आपने कुछ इस तरीके से लिखा कि P L equals to K times of 1 upon V square अगर आपने कुछ इस तरीके से लिखा कि भाई power loss जो होगा मेरा वो होगा equal to k times of 1 upon v square where जहां पे आपके पास k कितना है? k आपके पास कितना हो जाएगा? this factor p square into r upon cos square phi आप इस equation को ये भी लिख सकते हैं कि pl is the degree proportional to 1 upon v square इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं कि जो हमारा power loss होगा वो कितना होगा आपका? इन्वसी परपोर्शनल होगा power loss जो होगा इन्वसी परपोर्शनल होगा 1 upon v square के इसका मतलब क्या है आपका अगर आपकी ये quantity अगर आपका voltage बढ़ेगा voltage of the transmission line अगर बढ़ेगा तो आपका power loss जो है line power loss, power loss in the line वो क्या होगा आपका decrease हो जाएगा तो आपका losses घट जाएगे अगर आपने voltage अगर आपने voltage को high voltage पर transmit किया है तो क्या होगा आपका power loss degrees हो जाएगे जैसे कि आपको यहाँ पर दिख रहा है हमारे पास V जो है इसका V का square है यहाँ पर V का स्वेयर, अगर माननीजे, आपके पास है तो इस सबसे हमारा जो पावर लॉस होता है लाइन पे वो डिग्रीज हो जाते हैं जैसे से हमारी वोल्टेज डेवल बढ़ता है दूसरी केस अब ही हमको जरुत पड़ेगी इस टॉपिक के रुख जाए एक मिनट कुछ इस तरीके से हम देखते हैं देखें यहाँ पे सेकेंड सेकेंड पे हम क्या लिख सकते हैं आपको पता है ने हम लोल इंटो है कितना होगा रो एल बाए ये लिख सकते हैं यहां से एरिया जो होगा वो रो ईल बाए R के बराबर होगा आप यहां से R को क्या लिख सकते हो यहां से इसको अगर आप equation number 1 मालनी जिए तो हम यहां लिख सकते हैं कि from equation first from equation first R equals to R जो होगा वो हो जाएगा आपका PL into PL into यहां से हो जाएगा आपका V into cos phi का square divided by P square यह होगा आपके पास R की value यह equation number first equation second equation third अब देखें यहां आपने equation number first यहां पर लिखी देखें हो equation number second, equation number third on putting equation third in second या फिर हम यह बोच सकते हैं कि जब हम इस R की value को equation number two पर पुट करेंगे तो हमारे पुछ आएगा A equals to rho L upon R square R वतलब कितना PL upon P square into V square into cos square phi आप इस A को क्या लिख सकते हो आप इसको यह भी लिख सकते हो अगर हम यह मालने कि यह सारे term constant है तो आपके पास A जो होगा अगर आपके पास जो वोल्टेज बढ़ने से क्या होगा अगर आपके पास जो वोल्टेज है जो आपके ट्रांस्मिट कर रहे हो उसकी जो वोल्टेज अगर बढ़ेगी तो आपका जो एरिया है एरिया cross-sectional एरिया ओफ्धी कनड़क्टर cross-sectional area of the conductor cross-sectional area of the conductor वो क्या हो जाएगा reduce हो जाएगा size of the conductor reduce हो जाएगा size of the conductor size of the conductor reduces यह है दूसरा point सबसे पहला point हमने पढ़ा था कि अगर हमारा voltage level बढ़ेगा voltage level बढ़ेगा मतलब यह है कि अगर हम voltage transmission जो करेंगे high voltage पर करेंगे तो उसके regarding क्या होगा आपका power losses in the line वो कम हो जाएंगे दूसरा क्या है आपका अगर आपके पास voltage बढ़ेगा transmission का तो उसकी वज़े से क्या होगा आपका area of the cross section जो है वो कम हो जाएगा या फिर हम यह एक बोल सकते हैं कि size of the conductor is reduces now point number third तीसरा क्या advantage है वो कुछ इस तरीके से है third point मैं कुछ यहाँ पर diagram बना रहा हूँ कुछ इस तरीके से यह आपका कुछ load connected है जो की lagging nature का है यह आपका कुछ lagging load है यह J XL यह आपका generator है यह sending end vs angle delta receiving end BR angle 0 यह आपका sending end यह receiving end यह आपका कोई line reactance है आपके पास यहाँ पर कुछ यह आपके पास कुछ sending end की active power sending end reactive power sending end apparent power यह सब आपका sending end से associated है sending end यह आपका होगा कुछ PR QR SR यह होगा आपका receiving end से associated receiving end यह diagram इस तरीके से कैसे आता है क्या आता है यह हम पढ़ेंगे अपनी आगे वीडियो में अभी जस्त समझने के लिए इंपॉर्टेंट बात है कि हम यह वाला टॉपिक समझ रहे हैं वीएस एंगल डेल्टा यह लिखाए वी आर एंगल जीरो वी आर एंगल जीरो यह हमारे पास कुछ लोड कनेक्टेड है अब क्या होगा इसमें कुछ इस तरीके से होता है देखें हमको पता है कि भाई क्या होता है मीडियम ट्रास्मिशन लाइन क्या होता है यह सब हम अपनी फर्दर वीडियो में पढ़ेंगे जो आए गया आगए राइट तो उसके साब से अगर हम अभी देखें कि हमको सिर्फ एक चीज समझने कि हाई वोल्टेज रास्मिशन क्यूं होता है ठीके तो उसक समय यह कोशिश कर रहे हैं और शौ ट्रास्मिशन लाइन के संदिंग एंड यह डिशीविंग एंड एक्टेव पावर एस वेल एस तरीके से होता है इसका फॉर्मूला ठीक है यह कुछ इस तरीके से निकल के आता है तो इस पर देखेएगा आप जब हम इसकी बात करेंगे तो हम इसको लिखते हैं कि पी आर एक्वल टू पी एस एक्वल टू पी मैक्सिमम साइन डेल्टा पी मैक्सिमम साइन डेल्टा अगर आप इस एक्वेशन को इससे कंपेर कराओगे तो आपको पता लगेगा कि जो पी मैक्सिमम की वेल्यू है पा अपॉन एक्सेल एफ वी एस एक्वल्स टू वी आर सेंड जो हमने वोल्टे सेंडिंग एंड से सप्लाइ करिए वही हमारा रिसीविंग एंड पे मिल जाए वही मेरी एक अच्छी ट्रास्पिशल लाइन होगी तो उसके साफ से क्या करेंगे हम पी मैक्सिमम जो होगा वो कित हो जाएगा वी एस स्क्वेर अपॉन एक्सेल जात्विन हम कह सकते हैं वी आर स्क्वेर अपॉन एक्सेल व्यार स्क्वेर अपॉन एक्सेल अगर आप इस पेरामेटर को देखोगे अगर आप इस एक्वेशन को देखोगे अगर आपके पास वोल्टेज बढ़ने से सेंडि power capability जो है आपकी maximum power transfer capability of the transmission line बढ़ रही है तो यह है हमारा तीसरा advantage तो जब हम बात करते हैं अपने high voltage की हम high voltage क्यों prefer करते हैं transmission line तो उसके कुछ हमने advantage पढ़े है वो कौन-कौन से advantage थे सबसे पहले हमने पढ़ा सबसे पहले line losses gets reduced second हमने पढ़ा size of the conductor size of the conductor is reduces third हमने क्या पढ़ा third हमने पढ़ा power transfer capability of the transmission line gets increased अगर हम बात करेंगे in terms of efficiency efficiency क्या होता है आपका efficiency of the transmission line किसी की भी efficiency क्या होता है output upon input या फिर आप क्या कह सकते हो output upon आपको output कितना मिला upon input means क्या कि भाई output plus losses मतलब क्या कि जो भी आपने किसी भी machine पे किसी अगर आप मशीन के respect में मत करोगे efficiency की तो जितना आपने इंपूर्ट दिया क्या हो आपको आउट्पूट जो मिलेगा मालनी जे वह 8 वोल्ट मिला तो बीच में कुछ न कुछ दो कहीं पर लॉस हुआ होगा आपने इंपूट के इस तरीके से कुछ आपने इंपूट तो दिया 10 वोल्ट का for example आपको आउट्पूट जो मिला वह मिला मालनी जे एट वोल्ट कहां गया कुछ लॉस हुआ होगा अगर आप और सिस्टम की बात करेंगे तो तो इस तरीके से मतलब हम क्या लिख सकते हैं इस सेफिशंसी को आउट्पूट अपूट प्लस लॉसेज लॉसेज आउट्पूट प्लस लॉसेज क्या होगा आपका इंपूट फूट और स्वनें जहां पर लिखी है कुछ इस तरीके से एंपं इसको लिख सकते हैं आउट्पूट अपूट अपूट प्लस लॉसेज तो देखिए अगर आपका लॉसेज की वेल्यू कम हो जाएगी अगर आपके लट्सेस की कम हो जाएगी तो आपकी एफिशनसी जो ह हमारे क्या बताती है भई हमें high voltage पे ही transmit करना पड़ेगा अपने voltage को in some reasons के कारण इन सब advantages के कारण ठीक है तो इस तरीके से हम देखते हैं कि power system में हम high voltage transmission क्यों करते हैं उसका मैंने अच्छे से आपको एक explanation यहां पर दिया है ठीक है जी तो इसको देख लीजिए आप एक बार अब अब दूसरा topic पढ़ने वाले हैं दूसरा topic जो हमारा होगा एक यह question important होता है यह बहुत बार पूछे जाता है आपके हर competitive exam में इसके बार दूसरा question होता है कि in our system why do we prefer a high power factor means हम high power factor को ही क्यों प्रेफर करते हैं आप low power factor को प्रेफर क्यों नहीं कर सकते हैं उसका हमें physical significance देखने जा रहे है जस्ट अब देखिए in power system why do we prefer why do we prefer high power factor हम अपने power system में why do we prefer high power factor high power factor अब देखिए मैं आपको इस cancer बताता हूं एक हम बात कर रहे हैं यहाँ पर कुछ मान लीजे लो पावर फेक्टर एक हम कुछ लेंगे यहाँ पर हाई पावर फेक्टर हम देखेंगे कि भाई लो पावर फेक्टर रखने से क्या होता है हाई power factor रखने से क्या होता है लेट अजिव्जूम दाइट कुछ हमने की एक्जैम्पल लिया कुछ इस तरीके से हमने कोई मशीन लिए यह कोई हमारा लोड है कोई मोटर माल लीजिए ठीक है यह कोई हमारा लोड है जो पावर ले रहा है आपकी 220 वॉर्ट अट इंद्ग पावर फेक्टर आउफ 0.5 यह कुछ हमारा लू पाउर फेक्टर है 0.5 यह आपने कुछ यहां पर इन्पुट दिया यह कुछ रिजिस्टर आर है यहां से कुछ इंपुे फ्लो हुआ यह अपने यहां पर फिर कोई आपका are यह कोई source है यह कोई load है आपका और उस load ने क्या डिमांड कर रखा है आपका कि इतनी पावर उसको consume करेगा वो और जो आपका power factor है वो 0.5 के equal है ठीक है यह low power factor region पर अब क्या होगा देखिए अगर आप यहाँ पर बात करोगे कुछ इस तरीके से की पी इकवल्स टू वी आए कॉस फाई इन इसी सिस्टम हमको यह पता है कि जो पी होता है आपका कितना होता है आपका वी आए कॉस फाई अगर आप इसके corresponding बात करोगे तो यहाँ पर लिख दीजिए पी इकवल्स टू वी इंटू आइवन कॉस फाई तो कि हमारे पास आइवन क्या है आइवन हमारे पास से करेंट है तो आइवन जो है वो क्या लिख हो गए अब पी बाई वी कॉस फाई हम ऐसा लिख सकते हैं पी बाई वी कॉस आइवन हमने लिखा पी बाई वी कॉस फाई जहां से हम क्या लिख सकते हैं पी की वैल्यू हमको पता है कितनी 220 वाट 220 वाट अपॉन वी वी हमारे पास है 230 230 वोल्ट इंटू यह 30 लिखा है 230 वोल्ट इंटू कॉस फाई कितना है आपके पास 0.5 यह कुछ कैलकुलेट करके आ रहा होगा 220 डिवाइड़ बाई 230 इंटू 0.5 यह आएगा 1.91 एंपियर यह आ रहा है करेंट 1.91 एंपियर यह कोई आपके पास 1.91 क्या है आपके पास कुछ कुछ करेंट की वैल्यू है ठीक है अब देखिए हैं आपको पता है कि जो आपके पास यह complex power होती है s equal to v into i conjugate हो आपको पता है voltage की value कितनी है 230 इंटू i1 कितना current निकाला हमने अभी 1.91 एंपियर यह कितना हो जाएगा आपका अगर आप इसको multiply करोगे 230 से तो आपके पास आएगा 440 यह आपके पास आएगा 440 वोल्ट एंपियर कितना आए आपके पास 440 वोल्ट एंपियर कुछ इस तरी 30 इंटू 1.91 यह आएगा 439.3 एप्रोक्स और हम यह कह सकते हैं इसको बोल दीजिए कुछ 440 वोल्ट एंपियर एप्रोक्सिमेटली 440 वोल्ट एंपियर के यह equal आ रहा है ठीक है हमने अभी तक क्या निकला अभी तक हमने i1 करेंट की बात करिए अभी तक हमने क्या बात करि तो कुछ reactive power का formula आपको पता होगा reactive power का formula किस तरीके से हमने लिखा है देखिए हम यहाँ पर लिखते हैं Q equals to P 105 यह आप बोल सकते हो कि 105 equals to कितना होता है Q by P 105 equals to Q by P यह हम ऐसे Q लिख रहे हैं यह कुछ हम इस तरीके से लिख रहे हैं देखिए यह आपके पास कुछ इस तरीके से P होगा यह Q होगा यह आपके पास ऐसे ही है माल दीजे कुछ फाई है अगर आप यहाँ पर 105 की value लिखोगे 105 आपको पता है कितना होता है आपके पास base upon 10, 5 की value कितनी हो जाएगी आपके पास perpendicular upon base perpendicular कितना है आपके पास q upon base की value है p तो 10, 5 को आप क्या बोल सकते है q by p वो हमने यहाँ से लिखा है इसको हम बोलते है power triangle इसको हम बोलते है power triangle तो कुछ हमने यहाँ से क्या लिखा है यह value लिखे 10, 5 की तो आप Q की value को क्या लिख सकते हो P into 10 5 तो Q equals to P कितना है 220 watt into 10 of 5 cos 5 आपके पास 0.5 है तो आप 5 को लिख सकते हो cos inverse of 0.5 तो Q equals to 220 into 10 of cos inverse of 0.5 यह कितना आएगा आपके पास यह आपके पास आएगा cos inverse of 0.5 into sorry cos inverse of 0.5 381.05 VAR 381.05 VAR यह आपके पास कुछ reactive power आईगा अभी तक हमने निकाला है अपना current उसके बाद हमने लिका है reactive power उसके बाद हमने क्या निकाला है आपका S अब हम बात करेंगे power loss आपको पता है power loss जो होता है I square R होता है तो हम current I1 की बात कर रहे है अपने low power factor region पर तो हमने लिख दिया I1 square into R तो आपके पास power loss हो जाएगा आपके पास I1 की value कितनी है 1.91 square into R तो आपके पास PL आएगा 3.6481 यहाएगा आपके पास 3.648 into R power loss तो अभी तक आपने क्या parameter निकाला आपने current I1 की value निकाली है which is important अभी हमको comparison के लिए जरूरी होगी है S की value आपने निकाली है जो की आपके पास 440 है एक अपने निकाला है Q की value एक जो यह important होगी reactive power की एक अपने power loss निकाला है कुछ 3.648 into R R वो है resistance है जो हमने यहाँ पर एजम कर रखा है ठीक है जी अब देखिएगा हम बात करेंगे high power factor region की high power factor region की हम बात करेंगे यहाँ पर high power factor high power factor हम same diagram को इधे draw कर रहे है यह कुछ register R होगा यह हमारे पास कुछ machine है कुछ load है यह हमारे पास कुछ यह lagging load होगा आपके पास इसकी same power rating रखेंगे 220 watt मगर हम यहाँ पर जो power factor रख रहे हैं power factor यहाँ पर हमने 0.5 लिया था low power factor वहाँ पर हम high लेंगे 0.9 यह register R value this is I2 मालने जिए इस condition में आपके पास 230 volt हमने same input माना same voltage माना same power माना जो load connected है वहाँ पर यह भी load था हमारा lagging load यहाँ पर हमारा जो power factor हमने जो assume किया था हमने low power factor रिजन पर बात करी तो 0.5 यहाँ पर हम बात कर रहे हैं high power factor हमने मालने 0.9 तो उसके corresponding क्या क्या होगा देखिए हम I1 को लिख सकते हैं I1 को P by V cos 5 P कितना है हमारे पास 220 upon V हमारे पास हो जाएगा 230 into cos 5 0.9 यह हमारे पास हो जाएगा 230 divided 220 divided by 230 into 0.9 1.062 यह current जो होगा यह आएगा 1.062 amp और हम अगर हमने यहाँ पर 2 digit तक लिखा है तो हम यहाँ पर भी 2 digit लिख लेते हैं 1.06 amp current I1 की value हमने निकाल दी current I1 की value हमने निकाल दी 1.06 अब हम दूसरी condition पर बात करेंगे S equals to V into I2 sorry यहाँ पर I2 लिखेंगे I2 equals to V कितना है आपके पास 230 V into current I2 की जो value हमने निकाल दी अभी 1.06 equals to यह कितना है आपके पास यह होगा 230 into 1.06 243.8 यह होगा 243.8 वोल्ट amp यह आपके पास S की value हागी 243.8 अब हम बात करेंगे अगें Q की तो आप Q को लेख सकते हो Q equals to reactive power Q की हम बात कर रहे है P 10 पाई यह formula बताया था भी आपको और P की value है आपके पास 220 into 10 cos inverse of 0.9 यह आपके पास आएगा cos inverse of 0.9 10 into 106.55 यह आपके पास आएगा 106.55 VAR यह आपके पास reactive power है कुछ इस तरीके से अब हम बात करेंगे PL की power loss I2 square into R I2 की value आपके पास है 1.06 square into R which is equals to which is equals to 1.06 into 1.06 square 1.1236 1.12 into R करन के लिए कितनी होगी आपकी 1.12 into R यह आपके पास कुछ power loss है हमने assume किया एक low power factor हमने assume किया high power factor हमने दोनों के बिच्पे difference किया अब देखिए difference है क्या हम power system में high power factor की बात क्यों करते low power factor की वज़े से क्या क्या होता है देखिए compare कीजेगा जब हम बात करेंगे अपने low power factor region की जब हमने 0.5 को assume किया उस condition पे क्या हुआ current I1 की जो value है वो I1.91 जब हमने बात करी high power factor region की जब हमने cos 5 0.9 assume किया हमारे पास current की value कितनी आई 1.06 ampere अगर आप इसको approximate बोलोगे तो 2 ampere के बराबर लेख सकते हो इसको आप approximately 1 ampere के बराबर लेख सकते हो इसका मतलब क्या है आपका यहाँ पे आपको ज़्यादा current से यह थी यहाँ पे आपको कम current की requirement है उसके बाद जब आप एक complex power की बात करोगे complex power की बात करोगे अगर आप rating on the generator की बात करोगे तो complex power की respect में रिखा होगे तो जब आप S की बात करोगे तो 440 volt ampere 440 volt ampere 440 volt ampere यहाँ पे लिखा है यहाँ पे आपने लिखा है 243.8 volt ampere इसका मतलब क्या है जब हमने same load लगाया इस load ने same power consume करी यहाँ पे 220 volt यहाँ पे करी 220 watt मगर power factor कम होने की वज़े से इसने more current को draw किया मगर इसने less current को draw किया similarly जब हमने S की बात करी इसका size ज़्यादा हो जाएगा जो भी हम generator मालनी जिए कोई हमारा generator है यह generator है इस generator का आपका size बड़ा हो जाएगा देखिए 440 volt ampere same load को fulfill करने के लिए मगर यहाँ पे अगर आप load की बात करोगे same load के लिए यह generator का size जो है इससे just आदा है फिर हम बात करेंगे reactive power demanded by this load इस load ने कितनी reactive power को demand किया अगर आप यहाँ पे गौर करोगे जब आपने low power factor की बात करी तो reactive power आपकी आई 381.05 यहाँ पे आपकी reactive power कितनी है जब आपने high power factor की बात करी 106.55 same load के लिए जब हमने different power factor लिया low power factor में reactive power 381.05 मगर इसने कितनी reactive power कितनी reactive power ली 106.55 इसकी just तीन गुला यह अगर आप इसको 3 से multiply करोगे तो यह इतके बराबर आएगा समझ रहे हो तो यह बहुत कम reactive power इसने consume करी है अब देखिए जब आप power loss की बात करोगे power loss 3.648 जब आपने low power factor region की बात करी यहाँ पे power loss कितना है आपका 1.12 times of r मतलब power loss आपका drastically reduce हो गया यह अगर आप इस factor को 3 से multiply करोगे तो यह आएगा जिदा जिदा तीन से यह कम हो गया power factor, same load को perform कराने के लिए same load को, same load यहाँ पे भी same load है, यहाँ भी same load है मगर power factor के variation की वज़े से क्या होगा आपका, यह सारे parameter change हो जाएंगे, सारे parameter मितलब यहाँ पे बहुत सारा आपको, यहाँ पे current की ज़्यादा value यहाँ पे आपकी, जो आपका generator उसका size बड़ा हो जाएगा, फिर क्या होगा आपका reactive power demanded by the load is very large आपका power loss इंदा, power loss जो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, समझ रहे हो तो यह क्या हैं आपके disadvantage है, low power factor के, और यह क्या हैं सारे आपके advantage है, high power factor के, समझ रहे हो अब समझ में आगया होगा आपको के, हमने high power factor prefer क्यों किया, अपने power system पे तो हम उसको कुछ इस तरीके से देख लेते हैं हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं यह सब जो मैंने आपको बताए हैं advantage है, किसके high power factor, low power factor के, आप लिख सकते हो current drawn by the load is जो load को current चाहिए वो कम चाहिए, advantage of high power factor advantages of high power factor दूसरा advantage के लिख सकते हो आप reactive power reactive power demanded by the load is less और के लिख सकते हैं आप power loss is less power loss आपका कम हो जाता है power loss आपका कम हो जाता है उसके बाद आप क्या लिख सकते हो power loss is less efficiency is improves high power factor में आपकी efficiency improve हो जाती है efficiency मैं आपको बता है था output upon input plus losses अगर मैं high power factor की बात करूँ at high power factor as compared to low power factor high power factor में आपकी losses की value कम हो गई थी as compared to this low power factor जिसकी वज़े से आपकी efficiency की value बढ़ जाएगी उसके बाद अगर हम बात करेंगे आपकी voltage regulation regulation voltage regulation of the line of the voltage regulation of the line is improved voltage regulation of the line is improved जब हम high power factor की बात करेंगे में आपकी advantage of high power factor size of the generator is less size of the generator same operation को perform कराने के लिए same load को सारी requirement fulfill कराने के लिए आपको जो size generator का low power factor में तो 440 वोल्ट एंपर के बराबर आ रहा था वागर यहां पर कितना है आपका 243.8 rating से decide होता है उसका size ठीक है तो 440 यहां low पे था high पे कितना है 240 जस्थाफ हो जाएगा तो size of the generator is less जब हम बात करेंगे अपने high power factor की तो यह सारे क्या होता है आपका power loss is less यह सारे आपके क्या होते है advantage होते है high power factor के as compared to low power factor तो आज तक आपको यह doubt रहा होगा कि हम high voltage transmission क्यों करते हैं और हम अपने power system में या अपनी machine में जो भी हमारा machine होता है power system मतलब हम आप हम high power factor को prefer क्यों करते हैं in case of power system this is a concept of high power factor हम low power factor को prefer क्यों नहीं करते हैं हम high power factor को prefer क्यों करते हैं प्रोवाइट कराने की कोशिश करेंगे तो अगर आपने ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो आप इसको लाइक कीजेगा, सब्सक्राइब कीजेगा शेर कीजेगा अपने फ्रेंड्स के दाक साथ कि हर किसी की हेल्प हो पाए, हर कोई तयारी कर पाए एक best possible way पर, so thank you so much for joining us, thank you